नमस्कार, Mutual Fundoo चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप थंबनेल से जान ही चुके होंगे कि आज हम Madras Highcourt द्वारा जारी किए गए नोटिस के बारे में बात करेंगे। आप देख सकते हैं कि ये बिजनेस लाइन का आर्टिकल है जो कि 29 मई 2020 यानी आज ही पब्लिश हुआ है। चेन्नई फाइनेंशियल मार्केट्स अकाउंटेबिलिटी ने SEBI और Franklin Templeton asset management India private limited के अगेंस्ट एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन यानी PIL Madras Highcourt में दाखिल किया था। Madras Highcourt ने उसका कॉग्निजेंस लिया है और उन्होंने SEBI और Franklin Templeton asset management company को नोटिस इशू किया है। ये पूरा मामला इस बारे में है जो six debt fund schemes abruptly wind up कर दी गई थी उसके बारे में है। प्रेस रिलीज में CFMA यानी चेन्नई फाइनेंशियल मार्केट अकाउंटेबिलिटी ने एक प्रेस रिलीज में यह बताया है कि कोर्ट ने 26 मई को यह नोटिस जारी किया है और उन्होंने इस बात का कॉग्निजेंस लिया है कि ये बहुत ही सीरियस इशू है क्योंकि इसमें पब्लिक मनी इन्वॉल्व है, यानी कॉमन पब्लिक जो कि मेनली मिडिल क्लास इन्वेस्टर है उसका पैसा इन्वॉल्व है। टोटल अमाउंट जो है वो 28,000 करोड़ का है और इतना अमाउंट आज की डेट में रिस्क पर है। इसमें से मैक्सिमम अमाउंट वाइप ऑफ हो सकता है। हाई कोर्ट ने SEBI से अपना जवाब दाखिल करने को कहा है और उन्होंने ये भी बोला है कि वो एक स्टेटस रिपोर्ट सबमिट करें कि आज तक उन्होंने क्या-क्या एक्शन लिए हैं। यह बात बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि Franklin templeton AMC ने खुद ही ये एडमिट किया था कि जो सिक्स स्कीम्स बंद हुई हैं उसमें जो मनी रिकवरी है उसकी रेंज 5% टू 81% रहने वाली है और मनी रिकवरी में करीब पाँच साल लगेंगे। अगर इस हिसाब से उन्होंने कैलकुलेशन किया है कि अगर हम एवरेज रियलाइजेशन 20% का लगाते हैं तो एवरेज लॉस जो है वो 22,400 करोड़ का होगा। इट मीन्स इन्वेस्टर्स के पास सिर्फ 5,600 करोड़ ही पैसे आएंगे, जो कि एक कॉमन मैन के लिए बहुत ही बड़ा लॉस है। 22,400 करोड़ का लॉस एक कॉमन मैन के लिए बहुत ही बड़ा लॉस है। अब हम एक दूसरे आर्टिकल की चर्चा करते हैं जो कि 29 मई 2020 को आज ही पब्लिश हुआ है और यह CNBC TV18 द्वारा पब्लिश किया गया है। यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि जो इन्वेस्टर ग्रुप है CFMA का, वो एक ऑनलाइन पिटीशन सेपरेटली लॉन्च करेगा, जिसके कारण वो सभी अफेक्टेड इन्वेस्टर्स को एकजुट करेगा और उसके का, उसके बाद यह पिटीशन प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में फॉरवर्ड किया जाएगा। साथ ही US parent company of the fund house, जो Franklin templeton की पेरेंट कंपनी यूएस में लोकेटेड है, उसको भी इस पिटीशन को भेजा जाएगा और साथ ही यूएस मार्केट रेगुलेटर एसईसी को भी यह पिटीशन भेजा जाएगा। वे आगे कहते हैं कि म्यूचुअल फंड्स और फंड मैनेजर्स जो हैं उन्हें क्वेश्चंस के आंसर देने होंगे कि उन्होंने क्यों इस तरह के रिस्की इन्वेस्टमेंट्स में पैसा लगाया, उन्होंने किस तरह से कंप्लायंस का पालन किया, क्या प्रूडेंशियल नॉर्म्स वो अपना रहे थे जब वो इन्वेस्टर्स का पैसा इन्वेस्ट कर रहे थे। नित्येश नटराज, जो कि CFML की तरफ से काउंसिल है, उन्होंने कहा है कि इस डिफ़िकल्ट टाइम में जब यूनिट होल्डर्स को अपना पैसा निकालने का अधिकार होना चाहिए, अपने इन्वेस्टमेंट्स को लिक्विडेट करने का अधिकार होना चाहिए, उस मुश्किल वक्त में उनके हाथ बंध गए हैं और उन्हें पाँच साल तक का इंतज़ार करना पड़ रहा है अपने ही पैसे को निकालने के लिए। वे आगे कहते हैं कि यूनिट होल्डर्स को बीच मझधार में छोड़ दिया गया है और इस पैसे से जो ये पैसा उनको अवेलेबल नहीं हो पा रहा है, उनके लिए बहुत डिफ़िकल्टी हो रही है इस मुश्किल टाइम में इमरजेंसी मेडिकल बिल्स पे करने के लिए। और ये जो पैसा उन्होंने इन्वेस्टमेंट की इन्वेस्ट किया था अपने गोल्स पूरे करने के लिए, अपनी फैमिली की ड्रीम्स पूरी करने के लिए, वो तो एक अब बहुत ही दूर की सोच हो गई है। नटराज आगे कहते हैं कि जो छः डेट स्कीम जो छः स्कीम्स वुंड अप हुई हैं वो डेट स्कीम्स हैं, ना कि इक्विटी स्कीम्स। डेट स्कीम्स में इन्वेस्टर्स इसलिए पैसा इन्वेस्ट करते हैं क्योंकि वहाँ पर उन्हें ये बताया जाता है कि यहाँ पर आपका पैसा बैंक डिपॉजिट्स की तरह एश्योर्ड है, रिटर्न्स आपके एश्योर्ड हैं। आगे वे कहते हैं कि Franklin templeton AMC और SEBI दोनों ने ही किसी प्रकार का कोई एश्योरेंस या कोई कमिटमेंट नहीं दिखाया है कि एटलीस्ट इन्वेस्टर्स को उनका प्रिंसिपल अमाउंट दिया जाएगा या उनका प्रिंसिपल अमाउंट सिक्योर है। नटराज आगे कहते हैं कि इन छः स्कीम्स को बंद करने की जो पूरी कार्रवाई है वो एक टिप ऑफ the iceberg है, यानी कि भविष्य में और भी इस तरह की घटनाएं म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में हो सकती हैं। वो कहते हैं कि जब Franklin templeton mutual fund एक बहुत ही बेहतरीन म्यूचुअल फंड कंपनी है जो कि एमएनसी है, यूएस बेस्ड कंपनी है, जब उसके म्यूचुअल फंड्स इस तरह से डिफ़ॉल्ट कर सकते हैं तो जो बाकी छोटी कंपनियां हैं म्यूचुअल फंड की, वहाँ तो और भी बहुत कुछ हो सकता है। वे आगे कहते हैं कि फंड मैनेजर्स इस तरह से अपनी जिम्मेदारियों से दूर नहीं भाग सकते हैं, उन्हें हर तरह का एफर्ट लगाना होगा कानून के अंतर्गत रहते हुए, ताकि वो इन्वेस्टर्स के मनी को रिकवर कर सकें। वे साथ ही ये कहते हैं कि एज अ इंटरिम रिलीफ इन्वेस्टर्स को उनके पर्सनल असेट्स पर डिस्क्लोज़र मिलना चाहिए और कोई भी फंड मैनेजर को जब तक ये पूरा केस क्लोज नहीं हो जाता उन्हें रिज़ाइन करने का अधिकार नहीं होना चाहिए और ना ही उन्हें बाहर ट्रैवल करने और उस तरह के दूसरे बेनिफिट्स मिलने चाहिए। साथ ही उन्होंने देखा है कि जो SEBI है उसने बहुत ही उदासीनता भरा रुख अपनाया है इस पूरे केस में, इसलिए CFMA ने मांग करी है कि एक एसआईटी टीम यानी स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम गठ का गठन करना चाहिए ताकि वो इस पूरी कार्रवाई को देख सके और SEBI इसमें सही एक्शन ले रहा है या नहीं ले रहा है या Franklin templeton के क्या एक्शंस हैं उन्हें सुपरवाइज कर सके। CFMA आगे इल्ज़ाम लगाते हुए कहते हैं कि म्यूचुअल फंड सही है कैंपेन म्यूचुअल फंड कंपनी और एम्फी ने मिलकर चलाई थी, जिसके कारण उन्होंने कॉमन मैन को हिप्नोटाइज, मेस्मराइज और ओरिएंट किया, उनके दिमाग को इस तरह से मॉडिफाई किया, उनकी सोच को इस तरह से परिवर्तित किया कि मिडिल क्लास ने अपने हार्ड अर्न मनी का पैसा म्यूचुअल फंड में लगा दिया, ये समझकर कि वो बैंक एफडी की तरह सेफ हैं। वे आगे कहते हैं कि एक छोटा सा डिस्क्लेमर लिख देना कि investments in mutual funds are subject to market risk. Investment company को और फंड मैनेजर्स को उनके जिम्मेदारियों से मुक्त नहीं कर देता और उन्हें चीटिंग, फ्रॉड और गलत काम करने की या गलत डिसीजन लेने की आज़ादी नहीं दे सकता। इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पर विराम देती हूँ। मैं आशा करती हूँ आपको इस वीडियो का कंटेंट पसंद आया होगा। अगर आपको इस प्रेस रिलीज़ के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट में लिखिए, मैं उसे रिजॉल्व करने की कोशिश करूँगी। और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए ताकि इसका अधिक से अधिक प्रचार हो, लोगों को अवेयरनेस मिले और सभी इन्वेस्टर्स एकजुट होकर के सिस्टम से मुकाबला कर सकें। बहुत बहुत धन्यवाद।